हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब। I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है मोनिका, मैं आपका स्वागत करती हूँ एक बहुत ही बेहतरीन ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है मुफ्त शिक्षा। तो जैसे कि आपको पता ही है कि मैंने आपका neural control and coordination chapter start करा दिया था, उसमें मैंने आपका जो है तीन वीडियोस कंप्लीट करा दी हैं, ठीक है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं sense organs के बारे में। sense organs में हम आज पढ़ेंगे ईयर और आइज़ के बारे में, ठीक है। तो मैं इनकी सेपरेट सेपरेट वीडियोस भी बना सकती हूँ, सेपरेट ही बना लेते हैं, ईयर की अलग और आइज़ की अलग और बाकी के sense organs की अलग, ठीक है। तो छोटी छोटी वीडियोस बना लेते हैं इनकी, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं sense organs होते क्या हैं, ठीक है। तो they are the organs that detect the changes in the environment and convey the information to the central nervous system. तो ये कुछ ऑर्गन्स होते हैं जो कि एनवायरनमेंट से जो है कंडीशन को डिटेक्ट करते हैं और आपके जो सी एन एस है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, उसको जो है इंफॉर्मेशन सेंड करते हैं। तो कौन कौन से होता है? आपकी स्किन होती है, आई होती है, ईयर होती है, टंग होती है, नोज होती है। आपकी ईयर और आई के बारे में थोड़ा डिटेल में पढ़ना है आपको, और बाकी आपके सिलेबस में इतना डिटेल में नहीं है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे आई के बारे में। तो ये आपकी आई है, ठीक है, आपको दिखाई दे रही है, है ना, ये आपकी आई का पूरा स्ट्रक्चर है। तो सबसे पहले बाहर वाली जो लेयर होती है, जो वाइटिश आपको दिखाई देती है, वो क्या होती है? कॉर्निया होती है। सबसे बाहर वाली लेयर जो होती है वो होती है आपकी कॉर्निया, ठीक है। उसके अंदर जो है एक एक्वस सब्सटेंस भरा होता है, यहाँ पे लिक्विड भरा होता है यहाँ पे, इसको हम बोलते हैं एक्वस चैम्बर। इसको हम क्या बोलते हैं? एक्वस चैम्बर, ठीक है। तो जो ये बाहर वाली लेयर है इसको हम क्या बोल रहे हैं? कॉर्निया बोल रहे हैं, है ना। तो इसके अंदर जो ये आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है, तो ये जो आपको अंदर दिखाई दे रही है ये वाली, तो ये यहाँ पे जो लेयर है ये सिलियरी बॉडी बना रही है, यहाँ पे सिलियरी बॉडी बना रही है, ठीक है, इसको हम बोल रहे हैं सिलियरी बॉडी, ठीक है। और यहाँ पे भी है सिलियरी बॉडी बना रही है, ठीक है। अब ये जो सिलियरी बॉडी है, यहाँ सिलियरी बॉडी के ऊपर जो है, सिलियरी बॉडी के ऊपर यहाँ पे एक सब, यहाँ पे एक स्ट्रक्चर होता है, इसकी बात हम अभी करेंगे, ठीक है। तो इनके बीच में लेंस होता है, ठीक है, इनके बीच में लेंस होता है। तो इनके कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होने की वजह से ये आपका लेंस का डायमीटर बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, ठीक है। लेंस के पीछे यहाँ पे आपका जो है विट्रस चैम्बर होता है, ठीक है, लिक्विड होता है यहाँ पे। यहाँ पीछे की साइड सबसे यहाँ पे अंदर वाली जो लेयर है वो क्या है आपकी रेटिना है, ठीक है। तो यहाँ से जो लाइट जाएगी वो यहाँ पे सीधी कहाँ पड़ेगी? आपकी लेंस पे पड़ेगी, ठीक है। एक यहाँ पे जो गड्ढा है इसको हम बोल रहे कौन, ये क्या है आपका फोविया, ठीक है। यहाँ पे एक ब्लाइंड स्पॉट होता है, ये आपकी ऑप्टिक नर्व है, ये आपका कोरोइड है, जो आपकी रेटिना से अंदर वाली लेयर है उसको कोरोइड बोलते हैं। जो सबसे लास्ट वाली लेयर है ये क्या है आपकी स्क्लेरा, ठीक है। तो Two eyes are located in the sockets of the skull called orbits. जो आपकी सॉकेट्स होते हैं, गड्ढे होते हैं आईज के, उनको हम बोलते हैं orbits. The adult human eyeball is nearly spherical. जो आपकी एक अडल्ट ह्यूमन की जो आई होती है वो कैसी होती है, नियरली spherical होती है। Eyeball has three layers. जो आपकी आई बॉल होती है उसकी थ्री लेयर्स होती है, स्क्लेरा, कोरोइड एंड रेटिना। ये वाली, ठीक है, ये बाहर वाली स्क्लेरा, बीच वाली कोरोइड और अंदर वाली रेटिना, ठीक है। सबसे पहले हम स्क्लेरा की बात कर लेते हैं, ठीक है। ये आपको दिखाई दे रही है यहाँ पे स्क्लेरा, सबसे आउटर मोस्ट लेयर है, ठीक है, स्क्लेरा। तो the external layer formed of dense connective tissue, anterior transparent portion of sclera is called as cornea. तो ये क्या है आपकी स्क्लेरा है, और जो आगे का जो स्ट्रक्चर थोड़ा उठा हुआ है इसको हम क्या बोल रहे हैं, कॉर्निया। वैसे ये क्या है, बाहर वाली लेयर है, ठीक है। कोरोइड की बात कर लेते हैं, तो कोरोइड जो है बीच वाली लेयर है, यहाँ ये वाली, तो ब्लूइश मिडल लेयर होती है, कंटेन्स मेनी ब्लड वेसल्स, बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती है बीच वाली लेयर में, बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती हैं। It is thin over posterior two third of the eyeball, but is it is thick in the anterior part from ciliary body, ठीक है। सिलरी बॉडी देखो, सिलरी बॉडी दिखा देती हूँ पहले आपको, ये आपको दिखाई दे रही है यहाँ पे सिलरी बॉडी, ठीक है। ये क्या है, ciliary body. Ciliary body continuous forward to form a visible pigmented and opaque portion called as iris. तो ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, ये प्यूपिल है, प्यूपिल से बाहर वाला जो पोर्शन है इसको हम क्या बोल रहे हैं, आयरिस बोल रहे हैं, ठीक है। It has a central opening called pupil. बीच वाली ओपनिंग को हम क्या बोलते हैं, प्यूपिल बोलते हैं। The diameter of pupil is regulated by the muscle fibres of iris. आपकी असल आयरिस जो है उसके मसल फाइबर्स से जो है रेगुलेट होते हैं आपके जो प्यूपिल का डायमीटर है। Eyeball contains a transparent crystalline lens. जो आपकी आईबॉल होती है वहां पे क्या होता है, ट्रांसपेरेंट क्रिस्टलाइन लेंस होता है पीछे की तरफ, ये रहा यहाँ पे, ठीक है। It is held in place by ligaments attached to ciliary body. Ciliary body से क्या अटैच होते हैं, लिगामेंट्स अटैच होती हैं। सिलियरी बॉडी मैंने बताया था ये वाला स्ट्रक्चर, ये क्या है आपका लिगामेंट्स, ठीक है। लिगामेंट्स के कॉन्ट्रैक्ट होने से और रिलैक्स होने से ही आपका जो प्यूपिल का, जो आपका लेंस का डायमीटर है वो छोटा बड़ा होता है, ठीक है। रेटिना की बात करते हैं, ठीक है।
जो आपकी ये वाली यहाँ इनर मोस्ट लेयर है, इसको हम रेटिना बोलते हैं। यहाँ से जो है जो लाइट जाएगी वो कहाँ पड़ेगी, सीधी आपकी रेटिना पे पड़ती है, ठीक है। तो जो रेटिना है इनर लेयर है, it contains three layers of cells from inner to outer, ठीक है। कौन कौन सी होती है, ganglion cells, bipolar cell and photo receptor cells. तो तीन लेयर होती है आपकी रेटिना की। ये अंदर वाली लेयर है, यहाँ पर रेटिना पे पहली बार लाइट कहाँ पड़ेगी, आपकी इनर लेयर पे पड़ेगी। इनर लेयर को हम क्या बोलते हैं, गैंग्लियन सेल बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर एक लेयर होती है जिसको हम बोलते हैं मिडल लेयर। मिडल लेयर जो होती है आपकी, यहाँ पे आपकी इनर लेयर से आगे वाली लेयर होती है, इसमें क्या होती है, बायपोलर सेल्स होती है, यहाँ पे बायपोलर सेल्स होती है, ठीक है। अंदर वाली जो जो आउटर वाली है उनके पास में कोन और रोड होते हैं, ठीक है। ये क्या है, कोन है, ये क्या है, रोड है, ठीक है। कोन और रोड होते हैं। ये क्या है, फोटो रिसेप्टर। असल में जो आपको जो भी कुछ दिखाई देता है वो इन कोन और रोड्स की हेल्प से ही दिखाई देता है, ठीक है। ये बाहर आपकी लेयर आ गई कोरोइड और स्क्लेरा, बाहर वाली लेयर, ठीक है। Photoreceptor cells are of two types, rod and cones. They contain photosensitive proteins, जिनको हम फोटोपिगमेंट्स भी बोलते हैं। Photopigments are formed of opsin, जो कि एक प्रोटीन होता है, एंड रेटिनल, जो कि एक एल्डिहाइड होता है विटामिन ए का। कॉन सेल्स की बात कर लेते हैं सबसे पहले। फंक्शन क्या होता है कॉन सेल का? डे लाइट जो आप दिन में देखते हो ना, रंग बिरंगा रंग, जो आप जैसे मेरी टी शर्ट का कलर व्हाइट दिख रहा है, यहाँ पे ग्रीन कलर दिखाई दे रहा है आपको, जो भी आपको कलर दिखाई देता है वो आप किसकी वजह से आता है, कोन की वजह से, ठीक है। किसकी वजह से आता है, कोन की वजह से। और रोड की वजह से क्या आता है बच्चों, जो भी आप ब्लैक एंड व्हाइट देखते हो ना, वो सब कुछ रोड की वजह से आता है। जैसे कि रात को आप जो भी कुछ देखते हो ना, लाइट में, लाइट लाइट बंद होने के बाद में जो आपको दिखाई देता है थोड़ा बहुत, वो रोड की वजह से आता है। There are three types of cones containing photopigments that respond to red, green and blue lights. The sensations of different colors are produced by combinations of these cones and their photopigments. ठीक है? When cones are stimulated equally, a sensation of white light is produced. तो आपके जो कौन से कौन सी सेंसेशन प्रोड्यूस होती है, आप white sensation प्रोड्यूस होती है, ठीक है। रोड सेल्स की बात कर लेते हैं, ठीक है। ये वाली रोड सेल है, ये कौन सी कौन सेल है, ठीक है। फंक्शन क्या होता है, ट्विलाइट यानी कि स्कोटोपिक होती है, स्कोटोपिक विजन यानी कि जो रात में जो है आपको जो है ब्लैक एंड व्हाइट दिखाई देता है वो सब कुछ दिखाई देता है। It contain a purplish red protein जिसको हम बोलते हैं रोडोप्सिन, जो कि विजुअल पर्पल है, is is contains a derivative of vitamin A, vitamin A का डेरिवेटिव होता है। नाइट ब्लाइंडनेस किस वजह से होती है, the eye disorder due to deficiency of vitamin A, ठीक है।
अब हम बात करते हैं रेटिना की, तो इट रेटिना की बात कर रहे हैं वैसे तो। At the region slightly above the posterior pole of the eyeball, यहाँ पे क्या होती है, ऑप्टिक नर्व्स होती हैं। यहाँ पे क्या है, ये ऑप्टिक नर्व्स होती हैं। Leave the eye and retinal blood vessels enter it. Here photoreceptor cell are absent. It is called as blind spot. इसको हम क्या बोलते हैं, ब्लाइंड स्पॉट बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको, ये रहा ब्लाइंड स्पॉट, ठीक है। ये क्या है, इसको टोमा भी बोल देते हैं इसको। Lateral to the blind spot there is a yellowish pigment, yellowish pigment होता है, पिगमेंटेड स्पॉट होता है जिसको हम बोलते हैं मैक्यूला ल्यूटिया, जिसको हम क्या बोलते हैं, मैक्यूला ल्यूटिया। यहाँ पे ये क्या है, मैक्यूला ल्यूटिया, जो कि येलो स्पॉट होता है, जो कि येलो स्पॉट होता है विद अ सेंट्रल पिट, जिसको हम बोलते हैं फोविया। सेंट्रल पिट भी होती है जिसको हम बोलते हैं fovea. The fovea is thinner out portion of the retina where only the cones are densely packed. It is the point of greatest visual acuity, जिसको हम बोलते हैं रिजोल्यूशन। तो रिजोल्यूशन कहाँ से आता है, फोविया से आता है, ठीक है। एक्वस एंड विट्रस ह्यूमर्स की बात करते हैं हम, ठीक है। यहाँ पे एक्वस एंड विट्रस ह्यूमर्स होता है, यहाँ पे जो भी यहाँ पे फ्लूइड है उसको हम बोल रहे हैं एक्वस ह्यूमर, यहाँ पे जो फ्लूइड है उसको हम बोलते हैं विट्रस ह्यूमर्स। तो the space between the cornea and lens is called as aqueous chamber. It contains aqueous humour जो कि थिन वाटरी फ्लूइड होता है। The space between the lens and retina is called as vitreous chamber. It contains the vitreous humour जो कि ट्रांसपेरेंट जेल होता है, जो कि यहाँ पे पाया जाता है, ठीक है। अब हम देखते हैं मैकेनिज्म ऑफ विजन, कैसे हम देख पाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले enters the eye through cornea and lens. यहाँ पे जो लाइट है, लाइट रिफ्लेक्ट होगी ऑब्जेक्ट से, यहाँ से देखो, यहाँ से लाइट आई, यहाँ से रिफ्लेक्ट हुई ऑब्जेक्ट पे, ठीक है। तो कॉर्निया के थ्रू यहाँ से एंटर करी, ठीक है, लेंस के और कॉर्निया के थ्रू। तो यहाँ पे फोकस हुआ कहाँ पे, रेटिना पे, ठीक है। Dissociation of retinal from opsin, opsin से क्या हुआ, डिसोसिएशन हुआ, ठीक है। डिसोसिएशन होने के बाद में क्या हुआ, चेंजेस इन मेम्ब्रेन परमेबिलिटी, जो आपकी मेम्ब्रेन की परमेबिलिटी है वो भी चेंज हो गई। और क्या हुआ, generate generates potential differences impulses in photoreceptor cells, जो कि रोड और कॉन्स होते हैं। असल में जो आपके रोड और कॉन्स होते हैं, यहाँ पे क्या जनरेट होता है, पोटेंशियल डिफरेंस, यानी कि इंपल्स जो है जनरेट होता है, ठीक है। तो generate action potentials in ganglion cell through bipolar cells. जो आपके गैंग्लियंस होते हैं, जो आपके न्यूरॉन्स होते हैं, उनसे ही क्या होता है, जो आपके देखो यहाँ पे गैंग्लियन है ना, ये इनसे क्या हुआ, एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुआ। Impulses are transmitted by optic nerves to brain. जो आपकी ऑप्टिक नर्व है, जो आपकी ऑप्टिक नर्व है, यहाँ से कहाँ जाती है इंपल्सेस, आपके ब्रेन के पास जाती है। तो ब्रेन से हमें पता चलता है कि हमें क्या दिखाई दिया। तो impulses are analysed and the image is recognised based on memory and experience. वहां से जो है रिकॉग्नाइज किया जाएगा आपके ब्रेन से कि ये पहले देखिए चीज़, ये क्या चीज़ है, क्या है, कैसे ग्रीन है, व्हाइट है, कैसी है। तो इससे क्या हो जाता है, हमें विजन हो जाता है, यानी कि दिखाई देने लग जाता है, ठीक है, सिंपल है। तो यहाँ पे हमने आई का जो है स्ट्रक्चर और फंक्शन देख लिया है, ठीक है। और इसके अलावा नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं स्ट्रक्चर ऑफ ईयर, और थोड़े से और जो बाकी के sense organs है वो भी हम ईयर के साथ ही कर लेंगे। तो ऐसी और वीडियोस के लिए बने रहिए हमारे साथ, और बने रहिए हमारे साथ ईयर का स्ट्रक्चर बनने पढ़ने के लिए। Thank you so much.